सभी को नमस्कार। मैं Ramakrishna Sharma harmony in self के साथ में उपस्थित हुआ हूँ। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने सेल्फ और BODY के डिफरेंसेस को समझा था और ये भी समझा था कि ये दोनों एक दूसरे के साथ कोएग्जिस्टेंस में, एक दूसरे के साथ सह अस्तित्व में रहते हैं। अब सेल्फ की एक्टिविटीज़, पहले तो हम लोगों ने नीड, एक्टिविटीज़ और अब उसके रिस्पॉन्सेज को डिफ्रेंशिएट किया था, ये समझने का प्रयास किया था कि BODY की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या नीड्स हैं और सेल्फ की क्या नीड्स हैं। नीड्स के आधार पर, फिर एक्टिविटीज़ के आधार पर, रिस्पॉन्स के आधार पर ये समझ में आया कि BODY, मैं BODY नहीं हूँ, जबकि मैं BODY और अपने आप का एक कोएग्जिस्टेंस हूँ। तो मैं भी है और BODY भी है। शरीर सब कुछ नहीं है, शरीर मेरे हेल्प के लिए है। तो मैं जो भी डिसीजंस अपने में लेता हूँ, उन डिसीजंस को फुलफिल करने के लिए मैं शरीर का इस्तेमाल करता हूँ, शरीर को यूज करता हूँ, यूटिलाइज करता हूँ। इसलिए इस तरह से अगर देखने जाएँ तो BODY क्या है, BODY एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूटिलाइजेशन यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर देखने जाएँ तो ये बात हुई थी, तो इसमें नीड के आधार पर देखें तो नीड्स क्या हैं BODY की, BODY की नीड्स हैं फिजिकल फैसिलिटीज लाइक फूड, ठीक है, cloth etcetera. And need of self is happiness, happiness like feelings, respect, trust, affection, love etcetera. Okay, और ये कंटिन्यूअस चाहिए, इसमें कहीं पर इंटरप्शन होता है तो उसका दुख मिलता है। लेकिन शरीर को भोजन समय समय पर चाहिए, कुछ समय के लिए जब उसकी ज़रूरत होगी, कुछ मात्रा में चाहिए। सुख की मात्रा क्या होती है, कम ज़्यादा थोड़ी होता है, तो क्वालिटेटिव है, भावात्मक है। इसलिए फीलिंग्स का इम्पोर्टेंस सेल्फ के लिए, शरीर के लिए तो फीलिंग्स का इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि शरीर को फिजिकल फैसिलिटीज़ की रिक्वायरमेंट है। फीलिंग सेल्फ को पहुंचती है और सेल्फ उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करता है। और अगर वो सही समझ और सही भाव के साथ अपने में भावों को समझता है तो उस पर सुख महसूस भी करता है, ठीक है। लेकिन अगर वही भाव फिजियोकेमिक थिंग के थ्रू पहुंचाने लगे कि सम्मान का भाव किसी सामान से, जो जितना अच्छा सामान, जितना ब्रांडेड सामान, जितना बड़ा सामान, उतना ही ज़्यादा भाव होगा, उतना ही ज़्यादा सम्मान पहुंचेगा, उससे सुख को जोड़ने जाएंगे तो वो तो शरीर की सुविधा को पूरा करने का प्रयास कर रहा है। अगर उसको भाव से जोड़ने जाएंगे तो समस्या हल होती दिखाई नहीं देती है। तो इस अंतर को जब पहचानने गए तो शरीर को देखा, शरीर क्या है, जड़ है। मैं क्या हूँ, मैं तो चेतन हूँ। तो जड़ और चेतन ये दो इकाइयां दिखाई देती हैं, ठीक है। जड़ क्या है? फ़िज़िकल मटेरियल का बना हुआ चीज़। तो जो शरीर है वो मटेरियल का बना है। अब इसके लिए ही अगर सारा प्रयास करेंगे तो ये शरीर एक दिन नष्ट हो जाना है, लेकिन मैं तो सदैव रहूँगा। इसलिए मुझे सुविधाओं को इकट्ठा करना है, शरीर की आवश्यकता को ज़्यादा पूरा करने के तरफ़ ध्यान देना है, या मेरी अपने जो निरंतर रिक्वायरमेंट्स हैं, सुख की रिक्वायरमेंट, सही समझ, सही भाव की रिक्वायरमेंट, वो पूरा करने की आवश्यकता है, इस पर भी ध्यान चला जाए। मेरी एक्टिविटी, इच्छा, विचार, आशा मेरे में लगातार चलता ही रहता है, ठीक है? तो उसको भी शरीर की रिक्वायरमेंट से पूरा नहीं कर सकते। शरीर में जो एक्टिविटी है वो खाना पीना चलना, तो खाना पीना चलना उसको, उसके लिए एनर्जी चाहिए, फ़िज़िकल फैसिलिटीज़ की रिक्वायरमेंट हो सकती है। लेकिन मेरी अपनी क्या एक्टिविटी है? मेरी अपनी एक्टिविटी है डिजायर, थॉट, एक्सपेक्टेशन, और वो तो कंटिन्यूअस चलता है, सोते हुए भी चलता है, जगते हुए भी चलता है। इसलिए जो मेरे में है वो मैं उसको देख पाऊँ, तो मेरे में जो चल रहा है मैं उसको देख ही नहीं पाता। मुझे बाहर वाली चीज़ दिखाई देती रहती है, मेरे शरीर की एक्टिविटीज मुझको दिखाई देती रहती है, लेकिन मेरी खुद की एक्टिविटी जो मेरे में चल रही है वो मैं देख ही नहीं पाता हूँ। क्या नहीं देख पाता हूँ? डिजायर, थॉट, एक्सपेक्टेशन। इसको देखने की आवश्यकता है। तो इन एक्टिविटीज़ को जब मैं देखने जाता हूँ तो मैं देख पाता हूँ कि जो फोर्स है वो क्या है। जो डिसीजन में, डिसीजन हम कैसे कब लेते हैं? जब कोई फोर्स एक्टिवेट हो, कुछ सिचुएशन मेरे सामने आती है, तो वो सिचुएशन का आधार क्या है? वो सिचुएशन का आधार है डिजायर। मेरी क्या इच्छाएँ हैं, उन इच्छाओं को मैं कैसे पूरा करने जाऊंगा। तो जब उस पर विचार करते हैं तो इच्छा के साथ विचार, और इसको ठीक ठीक देखने जाएं तो इन सब के प्रति एक आशा होती है। किसी ने कुछ कहा कि आपको इन चीज़ की ज़रूरत है, फिर मैंने उसको कैलकुलेट किया, कैलकुलेट करने में विचारों में जाता हूँ, या मैं देखता हूँ मेरे मित्र के पास ये चीज़ है, मुझे भी इस चीज़ की ज़रूरत है, या मेरे पास ये सुविधा नहीं है उसके पास है, इसलिए उसका काम ज़्यादा आसानी से हो जाता है, मुझे भी आसानी से काम करने के लिए उस चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। या दूसरे के पास वो सोफ़ा है, उसकी वजह से उसका सम्मान ज़्यादा है, तो मेरे में भी वो आ जाए, मेरे पास भी वो सोफ़ा आ जाए तो मेरा भी सम्मान बढ़ जाएगा। तो ये जो एक्सपेक्टेशन का एक्सपेक्टेशन है, ये एक, एक एक्टिविटी है जो मेरे में चलती है। ये एक्टिविटी को समझने जा रहे हैं अभी, आज एक्टिविटी तो आगे है, ये फोर्स है। एक तो ये है कि किस तरह से हम आशा को देख रहे हैं, क्या मेरे विचारों में चल रहा है, क्या मेरे विचार में नेचुरल एक्सेप्टेंस के आधार पर चल रहा है, या सेंसेशन कि शरीर की मांग है इसके अकॉर्डिंग मैं चलूँगा, या प्री कंडीशनिंग, लोगों ने कह दिया सम्मान इस सामान से है, वो सामान मैं ले आऊँगा तो मेरा सम्मान बढ़ जाएगा, या ठीक है, या फिर नेचुरल एक्सेप्टेंस के आधार पर विचार में चल रहा है, जिसमें जब भी विचार में आता है मैं ये देख पाता हूँ कि ये संबंध के पूर्ति के अर्थ में है या नहीं है। तो जब संबंध की पूर्ति के अर्थ में देखने जाता हूँ तो बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। जब मैं अपने विचार में ये देखने जाता हूँ कि एसी की रिक्वायरमेंट मुझे है या नहीं है तो एसी की रिक्वायरमेंट मैं एसी यूज़ करूँगा तो उससे क्या क्या नुकसान होंगे। शायद इसी वजह से आज तक मैंने एसी नहीं खरीदा। या ढेर सारी बड़ी गाड़ी की कोई रिक्वायरमेंट दिखाई नहीं देती है। या सुविधाओं को, और सुविधाओं की जब मैं बात करने जाता हूँ तो नेचुरल एक्सेप्टेंस को जब भी मैं देखूँगा तो डिजायर कि मेरी ये इच्छा है, मेरे पास ये हो जाए, वो हो जाए, ये सारा सामान हो जाए तो डिजायर में भी नेचुरल एक्सेप्टेंस है कि नहीं है, इस पर भी ध्यान चला जाए। तो मेरे पास दुनिया भर की चीज़ें हो जाएँगी, उसको मैंने सम्मान से जोड़ रखा है प्री कंडीशनिंग या शरीर के सेंसेशन से जोड़ रखा है कि एसी की हवा नहीं लगेगी तो मेरा शरीर काम ही नहीं करेगा। ठीक है, या तो फिर मेरी जो इच्छा है वो नेचुरल एक्सेप्टेंस के आधार पर है कि मैं एसी लगवाऊँगा तो क्या क्या फ़ायदे या नुकसान हो सकते हैं लोगों से संबंध के टर्म में, संबंध को महसूस करते हुए, और अगर लोगों का उससे नुकसान हो रहा है तो मैं वो चीज़ अब इस्तेमाल करने के लिए रिजेक्ट कर दूँगा। तो प्रपोजल, हर स्टेज पर एक प्रपोजल की व्यवस्था। तो एक्टिविटी मेरे में ये डिजायर, थॉट, एक्सपेक्टेशन चलता ही रहता है, ये मेरे में चलता है। मैं जब भी आंख बंद करता हूँ तो मेरे में जो भी इच्छा होती है उसके आधार पर कुछ ना कुछ विचार चलता ही रहता है। कुछ लोग कहते हैं जो योगी होते हैं उनकी कोई इच्छा नहीं होती है, योगियों की भी इच्छा होती है, वो जो परब्रह्म परमेश्वर है उसको पाने की इच्छा होती है, तो उसको जब पाने के लिए जाते हैं तो उसी का विचार करते रहते हैं कि वो पाना है, वो भी एक इच्छा होती है। जब मैं आंख बंद करता हूँ तो जो भी मेरी इच्छा होती है वो चित्रित हो जाती है, मैं उसको इमेजिन कर पाता हूँ। और जो इमेजिनेशन मेरे में, जो इमेजिन मैं कर रहा हूँ उसके लिए, उसको पाने के लिए या जो भी इच्छा है वो उसको ठीक है कि नहीं है ये भी समझने के लिए मैं उसकी एनालिसिस लगातार करता रहता हूँ। ये मेरे विचार में चलता है। और इस एनालिसिस के दौरान मैं एक्सपेक्टेशन पर भी ध्यान देता हूँ कि मेरे मित्र के पास है तो उसके आधार पर मैं कुछ डिसीजन ले सकता हूँ कि मुझे ज़रूरत है कि नहीं है, ठीक है, या किसी ने कह दिया है तो अब उसके आधार पर मैं कुछ डिसीजन ले सकता हूँ। डिसीजन तो मैं ही लेता हूँ, मेरे में ही एक्सप्लोरेशन चलता है। अब एक्सप्लोरेशन वो नेचुरल एक्सेप्टेंस के आधार पर चलेगा या प्री कंडीशनिंग के आधार पर चलेगा या सेंसेशन के आधार पर चलेगा, ये तो मेरे अपने ऊपर है कि मेरी कितनी प्रैक्टिस किस फील्ड में हुई है। अगर मैं डिजायर को समझने जाऊं तो मैं क्या होना चाहता हूं, क्या करना चाहता हूं, क्या पाना चाहता हूं, यही है। तो जो क्या पाना है या क्या होना है या क्या बनना है, ये जो पार्ट है ये डिजायर का पार्ट दिखाई देता है। What to be, how to be, कैसे होना है, कैसे पाना है या कैसे बनना है, ये कैसे वाला पोर्शन थॉट में दिखाई देता है।
और ये जो कैसे होना है इस वाले प्रोसेस को देख पाते हैं तो फिर उसमें इसको भी समाहित करते हैं कि किस तरह से उसका सिलेक्शन होगा। जैसे मुझे एक गाड़ी खरीदनी है, टू व्हीलर, तो टू व्हीलर गाड़ी खरीदने के दो तीन एस्पेक्ट हो सकते हैं। एक तो ये है कि मैं वो जो गाड़ी है वो मैं पर्पज क्या है उसका, कॉलेज जाना है या कहीं जाना है, अब वो रास्ता कैसा है, कितनी दूर है, कितनी स्पीड की ज़रूरत पड़ेगी, कितनी स्पीड तक चलाना चाहिए, अब ये भी ध्यान में रखना है। इतनी स्पीड तक चलाएँगे तो सेफ रहेंगे, सेफ्टी प्रिकॉशंस। एक तो ये चीज़ हो गई कि मतलब उस गाड़ी का ठीक ठीक यूटिलाइजेशन क्या है, मैं मुझे सेफ्टी के साथ रहते हुए। दूसरा, मैं उस गाड़ी को ख़रीद रहा हूँ क्योंकि मेरे में जो एक्साइटमेंट जनरेट होता है कि मैं रेसिंग गाड़ी चलाऊँगा तो मेरे में आनंद की अनुभूति होती है। वो आनंद तो है नहीं, वो तो आवेश है, एक्साइटमेंट है। उस एक्साइटमेंट में आदमी अच्छा भी कर सकता है, बुरा भी कर सकता है। बुरा करने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उस एक्साइटमेंट में रेसिंग गाड़ी ले लिया और पूरी स्पीड से चला रहे हैं, पता नहीं क्या हो जाए। तो एक्साइटमेंट वाला जो पोर्शन है उसी से उसी में शौक भी होता है। जो शौक वाला पोर्शन है वो भी एक्साइटमेंट का पार्ट है। जब भी मैं शौक को पूरा करने जाता हूँ तो ये मेरा शौक है, वो एक्साइटमेंट का पार्ट दिखाई देता है। जब उसको पूरा करने जाएँगे तो रेसिंग गाड़ी खरीदनी है, भले कॉलेज ही जाना है, लेकिन कॉलेज जा रहे हैं तो हम रेसिंग करते हुए जाएँगे। अब इसकी ज़रूरत है कि नहीं, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। ये तो शरीर के सेंसेशन के अकॉर्डिंग हो गया। इसी तरह से प्री कंडीशनिंग है कि भाई अच्छी ऐसी ब्रांड की गाड़ी लो जिससे सम्मान बढ़े। तब एक महँगी गाड़ी खरीदेंगे, अच्छी गाड़ी हो भले सस्ती हो, उसका माइलेज भी कम हो, माइलेज ठीक हो, उसको नहीं लेंगे। जिसका माइलेज बहुत ख़राब है, भले वो महँगी गाड़ी हो, उसको हम लेंगे और फिर उसके जो रख रखाव का खर्च है वो भी काफ़ी ज़्यादा आता है, फिर भी हम उसको खरीदेंगे क्योंकि वो सम्मान से जोड़ कर रखा हुआ है। प्री कंडीशनिंग तो सेंसेशन के आधार पर ले रहे हैं, प्री कंडीशनिंग के आधार पर ले रहे हैं, या यूटिलाइजेशन के आधार पर कि कौन सी सड़क पर चलना है, उस पर किस तरह से चलेगा। तो अगर ऐसी गाड़ी हो जो जो जल्दी ख़राब हो जाता है, महँगी गाड़ी जल्दी ख़राब हो जाता हो, तो उसको ऊबड़ खाबड़ ज़मीन पर नहीं चला सकते, या ऐसे रास्ते जहाँ पर थोड़ा बहुत गड्ढा आता हो उसमें भी चलाना मुश्किल काम हो जाएगा। तो कहाँ पर उस गाड़ी को चला सकते हैं, तो ऐसे गाड़ी का सिलेक्शन करना है। तो यूटिलाइजेशन के आधार पर करेंगे या सेंसेशन के आधार पर या प्री कंडीशनिंग के आधार पर। अब इस पर भी ध्यान देने की आवश्यकता बनेगी। तो मेरे में जो एक्टिविटीज़ हैं वो एक्टिविटीज़ ये सारी चीज़ों को डिसाइड करने का काम करती हैं। इससे एक जो बात समझ में आती है वो ये है कि जो एक्टिविटीज़ हैं वो मेरे में लगातार चलती रहती हैं, ये सब मेरे में चल रहा है।
और मैं अपने आप को शरीर मान ले रहा हूँ, मैं ऐसा समझता हूँ कि शरीर डिसीज़न लेता है। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं, ये जो डिजायर थॉट एक्सपेक्टेशन का पोर्शन है, ये तो मेरे माइंड मेरे माइंड में चलता है। माइंड कहाँ है? शरीर में है कि शरीर के बाहर है? तो उसको और अपनी बात को प्रूफ करने के लिए कहते हैं कि नहीं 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 माइंड जो है वो तो सबकॉन्शियस पार्ट ऑफ़ ब्रेन है। अब ब्रेन में सबकॉन्शियस पार्ट तो है नहीं। अच्छा फिर कहते हैं कि नहीं, वो जो इमेजिनेशन है, वो बहुत सारे लोगों ने रिसर्च किया है। रिसर्च करके उन्होंने क्या देखा? उन्होंने तो हार्मोनल चेंजेस देखे, कुछ बदलाव देखे, लेकिन ये नहीं देख पाए कि उसके अच्छा एक और चीज़ है, जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं वो तो एक्साइटमेंट बेस्ड होते हैं। उसमें भी हम ये नहीं कह सकते कि जो हार्मोनल चेंज हो रहे हैं वो हमारे सुख और दुख के परिणाम स्वरूप हैं। बहुत सारे लोग, लोगों का हार्मोनल जो चेंज है वो अपने में दुख लिए घूमते रहते हैं, फिर भी सुख वाला पार्ट महसूस कराते हैं। और जो एक्टिविटी वो बाहर की तरफ़ एक्सप्रेस करते हैं वो हार्मोनल चेंजेज अंदर भी चलने लगते हैं। इस तरह की भी चीज़ होती है। इसलिए जब इसको देखने जाएँगे तो ये समझ में आता है कि ये वाला जो पोर्शन है ये तो ब्रेन में चल नहीं रहा है, ये तो माइंड का पोर्शन है, जिसको लोग कह रहे हैं माइंड का पोर्शन है। मैं उसको मन कह रहा हूँ, ये मेरा मन है, मन में इच्छा विचार आशा चल रही है, या मैं कह रहा हूँ ये मेरा, मेरे अंदर चलने वाली एक्टिविटी है। तो यही इमेजिनेशन है, यही कल्पनाशीलता है। जब भी मैं आँख बंद करता हूँ तब भी ये दिखाई देता है। इसका मतलब शरीर की इंद्रियों से इसका बहुत कुछ लेना देना नहीं है। तो अगर इसको शरीर की इंद्रियों से कंट्रोल कर रहे हैं तो इसका मतलब अभी मेरी एक्टिविटीज मेरे कंट्रोल में नहीं है, मेरे शरीर के कंट्रोल में है। तो उसको मैं अपने कंट्रोल में ले आ पाऊँ, ये भी देखने की आवश्यकता है। इसको ठीक ठीक देख पाते हैं या नहीं देख पाते हैं, अब इसको समझने की आवश्यकता। और जो भी मेरे इमेजिनेशन में चलता है वही मेरा कार्य और व्यवहार होता है, वही जो डिसीजन मैं लेता हूँ मैं अपने शरीर को वही करने के लिए कहता हूँ। तो जब मैं अपने शरीर के द्वारा वो कार्य करता हूँ तो कार्य होता है, और जो भी मैं लोगों के साथ इंटरेक्ट करता हूँ वो मेरा व्यवहार होता है। तो जो मेरा कार्य और व्यवहार है वो मेरे शरीर के थ्रू दूसरे को दिखाई देता है, लेकिन चलता मेरी इच्छा विचार आशा में है। तो एक्टिविटीज मेरे में चलती हैं और उसका जो संस्कार वाला पार्ट है वो शरीर में दिखाई देता है। और मेरे शरीर की क्रियाएँ और मेरे शरीर का दूसरे शरीर के साथ इंटरेक्शन देखकर लोग ये डिसाइड कर पाते हैं कि इसका संस्कार कैसा है, व्यवहार कैसा है। तो अपनी एक्टिविटीज अगर ठीक कर लें, ये मेरी एक्टिविटीज ये हैं, अपनी एक्टिविटीज ठीक कर लें तो शरीर की एक्टिविटीज भी ठीक हो जाएँगी, तो मेरा कार्य और व्यवहार ठीक दिखाई देगा, तो लोग कह पाएँगे कि संस्कार अच्छा है। तो संस्कार ठीक करना है या ठीक नहीं करना है, अब इस पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है।
अब संस्कार ठीक है कि नहीं है, ये किस पर डिपेंड करेगा? तो किसी की कही हुई बात मानकर कार्य कर रहे हैं तो गलत होने के चांसेस हो सकते हैं, जितने लोग उतनी तरह की बात करेंगे। मैंने अपने में जांचा परखा होगा तो मैं एक तरह से कार्य व्यवहार पर चलता जाऊँगा। इसलिए प्री कंडीशनिंग पर अगर चल रहे हैं तो अभी बहुत सारी समस्याएँ दिखाई देती हैं। शरीर में खुद ही पाँच इंद्रियाँ हैं, अगर शरीर के आस्वादन के आधार पर चलेंगे तो उसमें भी मेरा कार्य और व्यवहार स्थिर दिखाई नहीं देता है। तो जैसा स्वाद होगा, जैसा आस्वादन होगा, उसके अकॉर्डिंग कार्य करना स्टार्ट कर देंगे। तो अगर नेचुरल एक्सेप्टेंस के आधार पर चले, लोगों के साथ संबंध को ध्यान में रखकर, जो सहज स्वीकार्य है, जिसमें सुख है, उसके आधार पर अगर डिसाइड करके चलते हैं, तब मेरा कार्य और व्यवहार स्थिर दिखाई देता है और उस स्थिर कार्य और व्यवहार के साथ ठीक ठीक कार्यक्रम बना सकते हैं। तो अगर इन दोनों के साथ चल रहे हैं, मान्यताओं के साथ और संवेदना के साथ, तो परतंत्र दिखाई देते हैं और सहज स्वीकृति के आधार पर चलते हैं तो स्वतंत्र दिखाई देते हैं। ठीक है, तब परतंत्र रहना या स्वतंत्र रहना, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। चलिए यहीं पर लेक्चर को समाप्त करते हैं। कल बॉडी सेल्फ की व्यवस्था, बॉडी में बॉडी की व्यवस्था सेल्फ के साथ किस तरह से है उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो कल नए लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे। आज यहीं पर इसको समाप्त करते हैं। आप सभी को नमस्कार, ढेर सारी शुभकामनाएँ।